नमस्कार, मैं दिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ हमारा हेल्थ सेगमेंट सेहतनामा। आज हम बात करेंगे stomक फ्लू के बारे में। मौसम के बदलते मिजाज के साथ सेहत भी गड़बड़ाने लगती है। दिल्ली एनसीआर में स्वाइन फ्लू के बढ़ते मामले के बीच इस समय stomक फ्लू के मामले भी तेजी से सामने आ रहे हैं। बीते कुछ दिनों से राजधानी में लगातार पेट में दर्द और ऐंठे की शिकायत बढ़ती जा रही है। इसे गैस की समस्या भी कहा जा सकता है, जो अक्सर मितली, उल्टी, दस्त और डाइजेशन जैसे लक्षणों की वजह से बनता है। ये एक तरह का वायरल है जिसकी काफी ज्यादा आसानी से भी ये फैल सकता है। अब जानते हैं कि डॉक्टर्स के हिसाब से stomक फ्लू के मामलों में किस कारण से बढ़ते हैं ये। चलिए जानते हैं। सबसे पहले वायरल ट्रांसमिशन। ये फ्लू के अधिकतर संक्रमण वायरस के कारण होता है, जो सीधे टच के माध्यम से आसानी से फैल सकता है। इसके साथ ही कमजोर इम्यूनिटी वाले लोग जैसे कि बुजुर्ग और छोटे बच्चे, उनके में सबसे ज्यादा संक्रमण फैलता है और उन्हें सबसे ज्यादा सावधानी भी बरतनी चाहिए। ऐसे में stomक फ्लू कमजोर इम्यूनिटी वाले लोगों को सबसे जल्दी चपेट में भी लेता है। साफ सफाई की कमी, किसी भी तरह के वायरस इन्फेक्शन खराब स्वच्छता के कारण सबसे ज्यादा फैलता है। ऐसे में अपने आसपास साफ सफाई का खास ख्याल रखें। खराब खान पान, अक्सर खराब खाने और पानी की वजह से भी शरीर stomक फ्लू के चपेट में आ जाता है। इसके साथ ही आमतौर पर लोग सर्दियों के मौसम में अक्सर घर के अंदर रहते हैं, जिसकी वजह से घर में बीमार लोगों के निकट संपर्क में भी आते हैं। ऐसे में साल के समय में पेट फ्लू के मामले चरम सीमा पे आ गए हैं। ऐसे में डॉक्टर्स ने stomक फ्लू से बचने के लिए कुछ उपाय बताए हैं, जिनकी मदद से आप खुद को और अपने करीबियों को इन्फेक्शन से बचा सकते हैं। सबसे पहले स्वच्छता का ध्यान रखें। हमेशा अपने हाथ साबुन और पानी से धोएं, खास तौर पर भोजन करने से पहले और शौचालय का उपयोग करने के तुरंत बाद अपने हाथों को धोइए। उसके बाद आता है फूड सेफ्टी। सबसे ज्यादा उन चीजों में ध्यान रखना चाहिए जो आप खाने को पैक कर कर रखते हैं वो आपकी स्वच्छता से पैक हुआ हो। इसके बाद आता है वाटर सेफ्टी। शरीर में वायरस को जाने से रोकने के लिए जरूरी है कि आप दूषित पानी पीने से बचें। ऐसे में कोशिश करें कि आप स्वच्छ और साफ पानी पीजिए। इसके साथ ही इम्यूनिटी बूस्ट करें। अपनी इम्यूनिटी मजबूत कर इन्फेक्शन से खुद को बचा सकते हैं। प्रतिरक्षा प्रणाली मजबूत करने के लिए स्वस्थ जीवन शैली अपनाएं, जिसे संतुलित आहार और लगातार व्यायाम और पर्याप्त नींद शामिल हो। आज के लिए बस इतना ही। ऐसी हेल्थ रिलेटेड टिप्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the nagari media के साथ। धन्यवाद।